बच्चों मैंने आप लोगों को ये चैप्टर समझा दिया था चैप्टर नमबर टैन एंप्रियर एंड शाइडव पपेट्स इसके कोश्च राज सर समझ लेते हैं इसके वर्ड मीनिंग्स आप लोग कोई भी टैन कर लीजेगा कोई भी टैन वर्ड मीनिंग्स आप लोग अपने कॉपी में फेर कॉपी में लिख सकते हैं कोश्च नमबर ए में देखिए आंसर फॉलाइं कोश्चंस फस्ट वाला है वाइड डिट दा एंप्रियर फील नोली आफ्टर दा क्वीन्स डेथ जो राजा था उसको अकेला पन क्यों फील होता था जब उसकी रानी खतम होगई थी क्योंकि वो उसकी रानी से बहुती ज़्यादा लगाव था बहुती इसनह था और जब वो खतम होगई तो उसको ऐसा लगता था कि अब मेरा कोई भी नहीं बचा है second what would the emperor say whenever the courtiers and minister went to him for advice emperor हमेशा क्या कहते थे जब मंत्री और सभापती उनके पास जाया करते थे advice के लिए तो वो उन courtiers से उन minister से कहते थे कि अभी मेरा मन नहीं है आप लोग बाद में आना third देखी what would the emperor watch whenever he sat in his palace garden तो emperor क्या देखा करते जब वो अपने palace garden बैटते थे तो वो ducks को, horses को, deer को इन सारे चीजों को देखा करते थे और वहीं पर अपना ज़्यादा सा समय बिटाते थे fourth what gave the priest a brilliant idea of making a puppet priest को puppet बनाने का idea कैसे आया priest ने जब देखा कुछ बच्चे खेल रहे हैं shadow में होकर तो उसे ये लगा कि मैं इस shadow से king को कुछ बता सकता हूं तो उसने वो चीजों को वहां से उसने वो अइडिय को लिया fifth what did the emperor build in the memory of the queen emperor ने क्या चीजे बनवाई अपनी queen की याद में उसने कही सारे hospitals बनाए कही सारे schools बनवाई ऐसी कही सारे चीजे emperor ने अपनी queen के लिए बनवाई थे take the great options पर आईए the emperor was said because he missed क्या आएगा b wife the queen वो अपनी wife जो queen भी थी उसको miss करते थे इसके बाद यहाँ पर देखिए the emperor was invited to watch puppet show ये लगा लेजेगा second का d third देखिए the stories were narrated by the priest third का भी b तो first का आएगा b, first का भी b है second का d है third का b है इसके बाद आईए question number third answers the following questions पर first देखिए how did the emperor's meaningless affect him emperor के राजा के अकेले पन ने उसको कैसे affect किया उसको ऐसे affect किया कि उसका किसी भी काम में मन नहीं लगा करता था उसे हमेशा अकेला रहना पसंद आने लगा था second देखिए why were the people of the emperor's kingdom his ministers a worried lord उसके लोग जो थे राजा के लोग और उसके मंत्री क्यों चिंते थे इसलिए चिंते थे कि राजा का किसी भी काम में मन नहीं लगा करता था और ऐसे करते करते राजा का मन प्रजा और मंत्रियों से हटता जा रहा था इसी बात को लेकर उसके लोग और उसके मंत्री चिंता में थे ऐसी कोई दो चीज़े बताओ जो राजा को चियर अप करने के लिए आनंदित करने के लिए लाई गही थी लेकिन तब भी राजा खुश नहीं हुआ तो कई बार सभा में डांस करवाय जाता था कई सारे डांसर्स को बुलवा के तो वो राजा को पसंद नहीं आया वो राजा उसको उससे आनंदित नहीं हुए और एक राजा नहीं को डियर भी भी भीजा था उससे भी राजा खुश नहीं हुए उससे उनका केलफन दूर नहीं हुआ फोर देखिए प्रीस्ट ने प्रीस्ट कैसे बनाए प्रीस्ट बेटा कॉटन के कपड़े से बनाए और उसको ऐसा पेंट किया कि वो कुईंग की तरह लगे है ना उसने प्रीस्ट को रानी की तरह बनाया ताकि राजे जब देखे तो उसे अपनी रानी की याद आया फिफ्ट, which story did the priest narrate during the poppet show? इसी कौन सी story थी जो priest ने narration किया था उसका जब सुनाया था जब वो पपेट show कर रहा था तो priest ने कुछ देते हुए लंहों को जो राजा अपनी पतनी के साथ जए नेची अची आदों को उसमें narrate किया था फिफ्ट, what was the emperor reaction after the poppet show? एम्परियर का reaction क्या था राजा का reaction क्या था तो राजा का reaction था कि वो बहुत ही ज़दा खुश हुआ था और उसने उसकी तारीफ भी की जिसने उसको परपिट शो दिखाया था और उसको ये समझ में आया कि जिंदगी में हमेशा दुखी नहीं रहना चाहिए लेकिन पुरानी चीज अच्छी वातों को याद करकर उस दुख को भूला देना चाहिए सैवन्थ according to priest what should a person do when faced with sorrows according उस प्रीष के साब से एक व्यक्ति को क्या करना चाहिए जब वो कभी दुख में पढ़े तो दुख में जब प्रीष कहते हैं कि जब भी कोई व्यक्ति दुख में पढ़त जिन्में तुम रानी के साथ खुशी से रहा करते थे और जब राजान ऐसा किया तो उनका दुख चला गया और वो सभा में और अपने राज पर मन लगाने लग गया बेटा ये थे question answers question number a मैंने समझा दिया आपको question number b मैंने tick भी लगवा दिया है question number c मैंने आपको समझा दि कर दो समझा दिया है